तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले क्वेश्चन को देखो। इसमें बेसिकली क्या है कि यूनिट मैच करना, जैसे सरफेस टेंशन है तो इसमें से कौन सा यूनिट है। तो सबसे पहले बात करोगे जो सरफेस टेंशन है, सरफेस टेंशन इसका डायमेंशनल फार्मूला लिख लो, आसान तरीका है। सरफेस टेंशन क्या होता है, force acting per unit length, तो फोर्स का होता है M L T minus two और लेंथ का एल, तो एल ने एल को काट दिया तो ए आ जाएगा एम टी की पावर माइनस टू। एम क्या है, मास, मास की यूनिट क्या होगी, के जी, और टाइम सेकेंड का एसआई यूनिट टी के के जी और सेकेंड की पावर माइनस टू, तो के जी सेकेंड की पावर माइनस टू। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो ये वाला है इसका फोर्थ से मैचिंग हो रहा है, इससे मैचिंग हो रहा है। दूसरा है प्रेशर, तो अगर प्रेशर की बात करोगे तो प्रेशर इज इक्वल टू क्या होता है, प्रेशर इज इक्वल टू होता है force acting per unit area, तो फोर्स होता है M L T minus two और एरिया एल का स्क्वायर, तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा एम एल की पावर माइनस वन और टी की power minus two. S I unit रखो एम फॉर मास, तो मास का हो गया के जी, एल का हो गया मीटर पर सेकेंड, आ, मी, पर मीटर और टी की पावर, आ, टाइम, तो सेकेंड की पावर माइनस टू। तो इसका क्या मतलब हुआ कि प्रेशर का जो मैच किया के जी पर मीटर सेकेंड का स्क्वायर, मतलब थर्ड इसका मैच किया तो ये आया थर्ड। मतलब ये हुआ ए का फोर्थ है तो ए का फोर्थ है, मतलब ये कभी सही नहीं हो सकते, या तो ये सही है या तो ये सही है। और प्रेशर का फो-, प्रेशर का थर्ड है तो प्रेशर का भी थर्ड है। इसका मतलब ये हुआ कि मुझे विस्कोसिटी की भी निकालनी पड़ेगी। तो विस्कोसिटी क्या होता है भाई, तो विस्कोसिटी होता है, आप पढ़े होगे न्यूटन फार्मूला, जो विस्कस फोर्स होता है, अ, जो विस्कस फोर्स होता है वो minus eta time coefficient of viscosity area A और dV over D X. DV over D X क्या होता है, वेलोसिटी ग्रेडियंट। तो यहाँ से coefficient of viscosity eta is equal to F upon, uh, area A negative sign velocity gradient dV over D x. तो ये, ये फार्मूला, तो इससे मैं बड़े आराम से डायमेंशनल फार्मूला निकालूंगा। फोर्स का होता है M L T minus two और एरिया का होता है एल का स्क्वायर और वेलोसिटी का होता है एल टी माइनस वन और ए आ जाएगा लेंथ का एल। तो एक एल ने एक एल को ख़त्म कर दिया और यहाँ से तुम देखोगे एम और एक एल ऊपर गया तो एम एल की पावर माइनस वन और टी की पावर माइनस वन। अब सब यूनिट रखोगे तो एम मास हो गया के जी और ये मीटर ये सेकेंड आ गया और ये आ जाएगा ये वाला। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो विस्कोसिटी है वो किसके साथ मैच किया, केजी पर मीटर, मतलब फर्स्ट के साथ मैच किया। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये ऑप्शन फर्स्ट वाला गलत है, the correct solution is that second. तो सेकंड वाला जो ऑप्शन है ये अपना सही है। और अगर ये निकालना चाहते हो इम्पल्स का, तो इम्पल्स का भी निकाल लो। तो इम्पल्स का अगर निकालोगे फोर्थ, तो इम्पल्स इक्वल टू क्या होता है यार, इम्पल्स का फार्मूला देखो, तो इम्पल्स होता है कि, अ, force multiplied by time, average force multiplied by time. तो फोर्स का हो गया M L T minus two और टाइम का हो गया टी, तो यह आ जाएगा, बोलो यह आ जाएगा एम एल टी की पावर माइनस वन, मतलब यह आ जाएगा के जी और ये मीटर और सेकंड की पावर माइनस वन। इसका मतलब ये हुआ कि जो इम्पल्स है उसका सेकंड के साथ मैचिंग हो गया, तो इम्पल्स है उसका सेकंड के साथ मैचिंग हो गया, ये वाली चीज़ देखो ध्यान से। तो आई होप कि आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा और बहुत मज़ा आया होगा। Thanks for watching this video, bye bye, take care.